Hello guys, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरिप्रिय पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में बाल विकास के नए मॉक टेस्ट के संबंध में। अगर आप बाल विकास की तैयारी कर रहे हैं और आप जानना चाहते हैं कि आपको कितना आने लगा है तो आपको मॉक टेस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। पिछले वीडियो अगर आपने मॉक टेस्ट के रूप में नहीं देखे हैं, बाल विकास की थ्योरी नहीं देखी है बाल विकास की कंप्लीट, और MCQs नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको सभी का लिंक दे दिया जाएगा। आप वहां से पिछले वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि पिछले वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप UPTET का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसी भी राज्य का tet एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। ठीक है, 15 प्रश्न है इस वीडियो में, और अगर आप 10 से अधिक प्रश्न हल करते हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही है बाल विकास में। आप एग्जाम में 30 में से 30 अंक ला सकते हैं। ठीक है, तो पहला प्रश्न हमारा, पलटावी का गुण जो है किस अवस्था से जुड़ा हुआ है? इंद्रिय जनित गामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो क्या होगा इसका जवाब, बताइए आप लोग। देखिए, पलटावी का गुण किस अवस्था में पाया जाता है बताना है आपको। इसका ऑप्शन आपका सी सही है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की 4 अवस्थाएं बताई थी, इंद्रिय जनित गामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथी अवस्था थी अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इनका समय होता है जन्म से 2 वर्ष की अवस्था जो होती है इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का समय 2 से 7 वर्ष का होता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का समय 7 से 11 वर्ष का होता है। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था का समय कहीं कहीं पर लिखा मिलता है 11 से 14 वर्ष, या कह सकते हैं 11 वर्ष से अधिक की अवस्था जो होती है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। अगला प्रश्न है, प्रचलित योजनाओं में नवीन जानकारी जोड़ना कहा जाता है? संतुलन, आत्मसातकरण, समंजन या स्कीमा। फटाफट बताइए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आपको पता होना चाहिए इसका जवाब क्या होगा। प्रचलित योजनाओं में नवीन जानकारी जोड़ना जो है ये होता है आपका आत्मसातकरण। अगला प्रश्न है, नैतिक विकास का सिद्धांत जो है किसने दिया है? वाइगोत्सकी ने, रूसो ने, पियाजे ने, कोहलबर्ग ने। नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया है? मैं ऐसे प्रश्न हमेशा रखता हूं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो आपके लिए वीडियो जो है पूरा महत्वपूर्ण है, पूरा वीडियो देखिएगा और लास्ट में कमेंट करके बताना है कि आपने कितने प्रश्न सही किए हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। नैतिक विकास का सिद्धांत जो है कोहलबर्ग ने दिया है। अगला है, अवरोही अभिक्रमित अनुदेशन किसने दिया है? जेएम राइस ने, हर्बर्ट ने, क्राउडर ने, थॉमस एफ गिलफर्ड ने। अवरोही अभिक्रमित अनुदेशन जो है ये दिया है थॉमस एफ गिलफर्ड ने।
अगला प्रश्न है, संवाद विधि के जन्मदाता कौन है? अरस्तु, प्लेटो, नन, रूसो। संवाद विधि के जनक कौन है? बताइए आप लोग फटाफट इसका जवाब। देखिए इसका जवाब होगा प्लेटो। अगला है, वाइगोत्सकी कहाँ के निवासी थे? ब्रिटेन, अमेरिका, रूस, फ्रांस। वाइगोत्सकी महोदय कहाँ के निवासी थे? देखिए वाइगोत्सकी जो थे ये आपके रूस के निवासी थे। सी ऑप्शन आपका सही होगा इसमें। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, व्यक्तित्व जो होता है, पर्सनालिटी जो होता है, समाज के मान्य व अमान्य गुणों का योग है। यह प्यारा सा कथन जो है किसका है? वुडवर्थ का, आइजेनक का, रेक्स रॉक का, नन का। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताना है आपको। व्यक्तित्व जो है समाज के मान्य व अमान्य गुणों का योग है, यह कथन किसने दिया है? देखिए ये जो कथन है ये दिया है रेक्स रॉक ने। सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट में कुल कितने कार्ड होते हैं? 20, 31, 10, 25। थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट में जो है कितने कार्ड होते हैं कुल? देखिए ये होते हैं 31। आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी। देखिए 10 कार्ड ऐसे होते हैं जिस पर महिला का चित्र, 10 कार्ड ऐसे होते हैं जिस पर पुरुष का चित्र, और 10 कार्ड ऐसे होते हैं जिस पर महिला पुरुष दोनों के चित्र बने होते हैं, और एक आपका कार्ड खाली होता है, ब्लैंक होता है। तो टोटल कार्ड जो है 31 होते हैं। थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट को शॉर्ट में TAT भी कहा जाता है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट जो है मार्गन और मुरे ने दिया था। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग एकदम दिमाग में बिठा लीजिए। और CAT जो आपका था, CAT क्या कहलाता है? चिल्ड्रन अपरसेप्शन टेस्ट, जिसको किसने दिया था? लियोपोल्ड बेलक ने, और इसमें 10 कार्ड होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग होता है। यह कथन किसका है? सिल्वरमैन, रॉस, गैरेट या सोरेनसन। क्या होगा इसका जवाब? चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग होता है। देखिए ये होगा आपका गैरेट, गैरेट ने कहा है। ठीक है, देखिए जो रैट चूहे होते हैं वो अदृश्य व्यवहार करते हैं, यानी आपको पता नहीं चलता आपके कमरे में जो है बिना, ऐसा लगता है जैसे एकदम गायब हो जाते हैं, एकदम अदृश्य रूप से आ जाते हैं। तो रैट जो है जैसे आता है चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग होता है, गैरेट ने कहा है।
अगला है, बालू का टीला कौन सा बुद्धि का सिद्धांत है? बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत या बहुबुद्धि सिद्धांत, त्रिकारक सिद्धांत या एक कारक सिद्धांत। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? बालू का टीला जो है बुद्धि का कौन सा सिद्धांत कहलाता है? ये आपका होगा बहुकारक सिद्धांत, जो कि किसने दिया है? थॉर्नडाइक ने दिया है। थॉर्नडाइक महोदय कहाँ के निवासी थे? सभी को पता होना चाहिए, अमेरिका के निवासी थे। इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया था? उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, जिसे SR theory के नाम से भी जाना जाता है। RS theory Skinner ने दिया है, CR theory Pavlov ने दिया है, SOR theory Woodworth ने दिया है। ठीक है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। S होता है स्टिमुलस जिसे उद्दीपक कहते हैं, आर होता है रिस्पांस जिसे अनुक्रिया कहते हैं। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और O जो होता है वो ऑर्गेनिज्म होता है। ठीक है, तो बालू का टीला जो है ये बहुकारक सिद्धांत कहलाता है, जो कि किसने दिया है? थॉर्नडाइक ने। बुद्धि का बहुबुद्धि सिद्धांत जो है किसने दिया? हावर्ड गार्डनर ने दिया है। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, व्यक्ति जो है एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन किसका है? रूसो का, नन का, प्लेटो का, अरस्तु का। तो बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट प्रश्न है आपके लिए, बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका ऑप्शन आपका डी सही है। अरस्तु महोदय कहते हैं व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी है। अगली पुस्तक है, लिखा है इम्पेरिसिज्म पुस्तक किसकी है? प्रेयर की, रेमन की, मन की, जॉन लॉक की। इम्पेरिसिज्म पुस्तक किसकी है? फटाफट बताइए इसका जवाब क्या होगा। इम्पेरिसिज्म जो पुस्तक है ये जॉन लॉक महोदय की है। एक बात मैं आपको बता दूं, मेरा व्हाट्सएप नंबर है 7849880187। अगर आप बाल विकास के नोट्स जो है लेना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर मैसेज करिएगा, और पेड हैं, आपको थोड़ा सा शुल्क जो है देना पड़ेगा। आपको ऑब्जेक्टिव मिल जाएंगे, थ्योरेटिकल पोर्शन मिल जाएगा पूरा, जिससे आप एग्ज़ाम में 30 में से 30 अंक ले सकते हैं। ठीक है, जो पेड कर पाएँ वही करिएगा, क्योंकि मुझे पता है जो फ्री की चीज़ मिल जाती है आप लोग उसकी कोई कदर नहीं करते हैं। जब आपको कुछ पैसे देकर आपको पढ़ना पड़ेगा तो आप जो है उसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये नंबर दिया गया है और जो पे कर पाएँ वही करिएगा, फालतू का मैसेज मत करिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है उपयुक्त अनुक्रिया का चयन तथा उसे उत्तेजना से जोड़ना ही अधिगम कहलाता है, यह कथन किसका है? स्किनर का, थॉर्नडाइक का, रूसो का, वाटसन का। ये कथन किसका है? ये कथन है थॉर्नडाइक महोदय का। ठीक है, स्किनर भी कहाँ के निवासी थे आपके? अमेरिका के। थॉर्नडाइक भी कहाँ के निवासी थे? अमेरिका के। अगला प्रश्न है, सही दिशा का सिद्धांत जो है किसने दिया है? लेविन, टर्मन, कार्ल रोजर्स या रॉस। सही दिशा का सिद्धांत जो है किसने दिया हुआ है? तो ये दिया है कुर्ट लेविन ने। पहला ऑप्शन आपका सही होगा। सही दिशा का सिद्धांत जो है क्षेत्र सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ऋणात्मक वक्र जो है कौन सा होता है? सरल रेखी वक्र, नतोदर वक्र, उन्नतोदर वक्र या मिश्रित वक्र। ऋणात्मक वक्र जो है कौन सा वक्र होता है? बताइए आप लोग, कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा? तो ऋणात्मक वक्र जो है कौन सा वक्र होगा? देखिए आपको पता होना चाहिए जो सीखने के वक्र हैं वो चार प्रकार के होते हैं, सरल रेखीय वक्र, नतोदर वक्र, उन्नतोदर वक्र और मिश्रित वक्र। ऋणात्मक वक्र जो आपका होता है वो उन्नतोदर वक्र होता है, धनात्मक वक्र आपका नतोदर वक्र होता है। ठीक है, मिश्रित वक्र को एस आकार का वक्र भी कहा जाता है। शून्य त्वरित वक्र जो है सरल रेखीय वक्र कहलाता है। तो ऋणात्मक वक्र जो है आपका कौन सा होगा? उन्नतोदर वक्र होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। 15 में से जितने भी प्रश्न आप सही करे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप लेना चाहते हैं नोट्स तो मैंने बता दिया आपको क्या करना है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you friend, धन्यवाद।